Friends, welcome to our Paras coaching channel. Today we are going to discuss the topic Game Theory. Game theory जो टॉपिक है, ये टॉपिक OperationResearch सब्जेक्ट का एक टॉपिक है। एक्चुअल में Game Theory होता क्या है? Game Theory जैसे नाम से रिलेटेड है, गेम की थ्योरी, मतलब गेम की जो सिचुएशन होती है उससे रिलेटेड जो भी उसमें काम किया जाता है, उस काम का जो एक मिक्सचर, एक फॉर्म निकल के आता है, उसको हम उसकी बोलते हैं Game Theory बोलते हैं। एक्चुअल में होता क्या है, अब हम इसके बारे में इसे पढ़ते हैं। The theory of games is a mathematical theory that deals with general features of competitive situations. This theory is helpful when two or more individuals or organization with conflicting objectives try to make decisions. मतलब ये होता क्या एक्चुअल में, ये थ्योरी एक मैथमेटिकल थ्योरी होती है, मतलब ये एक मैथ के फॉर्म में भी हम इस थ्योरी को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये एक्चुअल में जो कॉम्पिटिटिव सिचुएशन आ जाता है, बिकॉज गेम है, गेम है तो कंपटीशन होता है, किसी की हार और किसी की जीत होती है, और गेम जो होती है उसमें हार जीत चलती रहती है। उस तरह एक कॉम्पिटिटिव सिचुएशन को हैंडल करने के लिए जो थ्योरी बनाई गई है उसको बोलते हैं theory of game, meaning game theory. ये थ्योरी कहाँ पे हेल्पफुल होती है, मतलब हमें कहाँ कहाँ हेल्प कर सकती है। व्हेन टू और मोर इंडिविजुअल्स और ऑर्गेनाइजेशन, मतलब यहाँ पे या तो दो प्लेयर हो, किसी गेम में हमारे पास दो प्लेयर होते हैं, कभी हमारे पास क्या होता है और ऑर्गेनाइजेशन, कई बार दो दो teams, more than two teams हो जाती हैं, वहाँ पर with conflicting objectives try to make decision, उनका डिसीजन गेम के रिलेटेड जो भी उनके डिसीजन लेने में जो कॉन्फ्लिक्ट्स उनके बीच, बीच में होती है, कॉन्फ्लिक्ट्स मीनिंग लाइक कभी कभार गेम्स में ऐसा हो जाता है कोई अपनी जीत और कोई अपनी हार के रिलेटेड उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो जाता है। In such situations a decision made by one decision maker, और वहाँ पे जो जजेस फाइनली बिठाए हुए होते हैं वो वही हमारे क्या होते हैं, डिसीजन मेकर होते हैं। वो सभी सिचुएशंस को ध्यान में रखते हुए in such situation a decision, जो डिसीजन बनाया जाता है कौन सा डिसीजन सबसे बेस्ट है, affect the decision made by one और more of the remaining decision makers. जैसे कहीं भी आप देखेंगे कोई भी गेम होती है, कहीं पर भी एक जज नहीं होता, वहाँ पे एक से बढ़कर ही जज कोई ना कोई होते हैं। तो वो सभी जो रिमेनिंग डिसीजन मेकर होते हैं, सभी अपने अपने जो डिसीजन मेकर है सब अपने अपने डिसीजन प्रोवाइड करते हैं। जो डिसीजन सबके अकॉर्डिंग सबसे बेस्ट माना जाता है उसे बोलते हैं फाइनल आउटकम। और वो फाइनल आउटकम किसके डिपेंड होता है, depends upon the decision of all parties. मतलब सभी पार्टीज को ध्यान में रखते हुए जो रिजल्ट हमें लास्ट में निकल के आता है उस रिजल्ट को ही एंड में सबसे बेस्ट रिजल्ट माना जाता है। और इस सब के लिए जो थ्योरी हम करेंगे उसको बोलते हैं द थ्योरी ऑफ गेम, उसे बोलते हैं गेम ऑफ थ्योरी। और जो हम इस Game Theory के चैप्टर में जो भी हम करेंगे वो हमारा गेम ऑफ थ्योरी minimax maximin principle based होगा। अब मिनीमैक्स और मैक्सिमिन प्रिंसिपल होगा क्या, आप ध्यान रखना। मिनीमैक्स, मिनीमैक्स मतलब एक्चुअल में होता क्या है, minimax, minimax principle, minimax principle जो होता है हमारा वो होता है, आप पीछे से ध्यान रखना, मैक्स मतलब मैक्सिमम लॉस, जो हमारे मैक्सिमम लॉसेज हो रहे हैं मतलब मैक्सिमम चांस ऑफ लॉसेज, हमारे अगर हारने के चांसेस ज्यादा हो रहे हैं उनको हमने क्या करना है, हमने करना है मिनिमाइज, तो उसे बोलेंगे minimax principle. Minimax principle क्या हो गया, जो हमारे पास चांस है हारने के ज्यादा हो रहे हैं अगर, आप उन्हें क्या करें, मिनिमाइज करें। सिमिलरली अब हमारा क्या होता है, मैक्सिमिन प्रिंसिपल। मैक्सिमिन प्रिंसिपल क्या होगा अब हमारा, मैक्सिमिन प्रिंसिपल मतलब सिमिलरली पिछला मिनिमाइज, जो हमारे मिनिमम चांस है, मिनिमम चांस किसके, ऑफ विनिंग द गेम। अगर हम गेम को जीतने के हमारे चांस कम होते जा रहे हैं, हमने इसको क्या करना है, इसका पहले वाला पार्ट उठा लीजिए, मैक्सिमाइज करना है। जब भी आप जे प्रिंसिपल करो ना तो एक ट्रिक के साथ करो कि हमने ये प्रिंसिपल पीछे से स्टार्ट करना है। अगर पीछे मैक्सिमम मतलब हमारे हारने के चांसेस ज्यादा हो रहे हैं, हमने इसको क्या करना है, मिनिमाइज करना है। मैक्सिमिन पीछे से, minimum chance of winning the game, हमारे जो गेम के जीतने के चांस है वो कम है, उसे हमने क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है। ये प्रिंसिपल इंपॉर्टेंट है, इसको आप माइंड में जरूर रखना। अब नेक्स्ट यही हमारे यहाँ पे लिखा है, the theory of game is based on minimax maximin principle which implies each competitor will act as to minimise his maximum loss और मैक्सिमाइज हिज मिनिमम गेम। ये हमारा क्या था, Game Theory की एक इंट्रोडक्शन और इसकी डेफिनेशन थी। अब इसमें क्या होता है, अगर आपके पास नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट, पार्टिसिपेंट मतलब अगर आपके गेम के जो प्लेयर है सिर्फ दो ही उसमें खेलने वाले, तो सिर्फ हम उसे टू पर्सन गेम बोलेंगे। अगर दो से बढ़कर है, मतलब अगर हमारे पास दो से ज्यादा है तो जितने भी पर्सन हो गए हम उसे बोलेंगे एन पर्सन गेम बोलेंगे।
अब नेक्स्ट जो हम करने जा रहे हैं वो हमारे पास क्या है, स्ट्रेटजी। स्ट्रेटजी एक्चुअल होता क्या है? स्ट्रेटजी मतलब it is pre determined rule by which a player decide his course of action from the list of course of action. Course of action होता क्या है? एक्चुअल में स्ट्रेटजी, जैसे आप कभी भी कोई भी काम करते हो तो आप, अगर आप किसी भी काम में सक्सेस होना चाहते हो तो आपके पास क्या है, उसकी एक स्ट्रेटजी होनी चाहिए। स्ट्रेटजी मतलब उसको करने के आपके क्या-क्या स्टेप है, क्या-क्या प्लानिंग की हुई है। अगर आप स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग कोई भी काम करते हो ना तो आप, आप जरूर उस काम में सक्सेस जरूर होंगे। तो इसीलिए जब भी कोई प्लेयर, जब भी कोई टीम गेम खेलने जाते हैं, उससे पहले जो भी उन्होंने क्या है डिटरमाइन, जो रूल बनाए होते हैं, जो उन्होंने सब कुछ प्लानिंग डिसाइड किया होता है, तो जो जो उनकी लिस्ट में जो जो एक्शन, एक्शन मतलब जो जो उन्होंने काम करने होते हैं उनमें से ही वो कोर्स ऑफ एक्शन डिसाइड करते हैं ड्यूरिंग दी गेम। और जब कोई प्लेयर क्या होता है during the game to decide the particular strategy, the player need not know the other strategy. मतलब अगर कोई प्लेयर एक स्ट्रेटजी यूज कर रहा है, ठीक है ना, अगर उन्होंने डिसाइड कर ली कि हमने क्या करना है, तो उसे दूसरी स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी के बारे में जानने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे स्ट्रेटजी क्या होती है, दो टाइप्स की होती है। दो टाइप्स की स्ट्रेटजी कैसे होती है? सबसे पहली टाइप स्ट्रेटजी क्या है, pure strategy. Pure strategy, pure मतलब शुद्ध, कोई भी उसमें मिलावट नहीं है। जैसे हम जानते हैं इट मीनिंग ये क्या हो गया, it is the decision rule to always select a particular course of action. Particular मतलब एक fix course of action. Course of action याद रखना, जो भी हमने स्ट्रेटजी बनाई होती है, प्री प्लानिंग की होती है, उसमें जो रूल्स होते हैं वो हमेशा क्या होंगे, एक पर्टिकुलर एक फिक्स ही होंगे। That is if the player select the same strategy each time then it is referred to as pure strategy. मतलब पूरी गेम में वो एक स्ट्रेटजी से ही अपनी गेम को अच्छी तरह से खेल रहा है, मतलब वो प्योर स्ट्रेटजी से गेम को खेल रहा है, इसे बोलते हैं प्योर। मिक्स्ड नाम से पता चलता है मिक्स्ड स्ट्रेटजी क्या होती है। When the player use combination of strategies and each player always kept guess as to which course of action is to be selected by the other player at particular occasion. मतलब क्या हो गया यहाँ पे, when the player use combination, मतलब जैसे जैसे सिचुएशन में चेंजेस आते रहते हैं, बिकॉज हम क्या एक प्रेडिक्शन के अकॉर्डिंग अपनी स्ट्रेटजी बनाए होते हैं, बट सम टाइम क्या होता है वहाँ पर जो सिचुएशन होती है चेंज हो जाती है जैसे हमने प्रेडिक्ट की होती है, तो उसके अकॉर्डिंग कई बार प्लेयर्स को अपनी क्या स्ट्रेटजी भी चेंज करनी पड़ती है। उसके लिए वो प्लेयर यूज करता है कॉम्बिनेशन ऑफ स्ट्रेटजीज। तो फिर each player always kept guess, तो इसके लिए वो क्या है other player at particular occasion, मतलब जैसे जैसे उसकी सिचुएशन पर्टिकुलर ओकेजन के अकॉर्डिंग दूसरे प्लेयर की जो भी सिचुएशन होगी उसके अकॉर्डिंग वो अपने कोर्स ऑफ एक्शन स्ट्रेटजी को चेंज करता रहेगा। इसे बोलेंगे हम mix strategy. There thus there is a probabilistic situation. Probabilistic मतलब हम क्या है, एक संभावना होती है जो उसके अकॉर्डिंग स्ट्रेटजी को हम सिलेक्ट करते हैं। Now next is the saddle point. What is saddle point? Saddle point actual में होता क्या है? सैडल पॉइंट में होता है जब वहां पर हमारी दो वैल्यूज क्या है इक्वल हो जाती है, दो डिफरेंट जो पार्टीज होती है उनके अकॉर्डिंग जो सबसे बेस्ट वैल्यू होती है वहां पे जो इक्वल होती है उसे सैडल पॉइंट बोलते हैं। Saddle point is a pay off matrix. अच्छा, पे ऑफ क्या होता है? जो पे ऑफ होता है ना वो हमारी क्या है मैट्रिक्स में एंट्रीज होती है। ये हम मैं आपको तब बताऊंगी जब हम इसका न्यूमेरिकल करेंगे, वहां पे आपको अच्छा समझ आ जाएगा। Pay off matrix is one which is the smallest value in its row and the largest value in its column. मतलब क्या होता है, लाइक जैसे मैंने आपको बोला है मैक्सिमिन प्रिंसिपल और मिनीमैक्स प्रिंसिपल, उसको यूज करके हम मैक्सिमिन वैल्यू और मिनीमैक्स वैल्यू निकालेंगे। और जहां पे हमारे मिनीमैक्स और मैक्सिमिन वैल्यू इक्वल आ गए जिस पॉइंट पे, उसको हम बोलेंगे इक्विलिब्रियम पॉइंट और सैडल पॉइंट। ये क्या था हमारा सैडल पॉइंट था। तो फ्रेंड्स आज हमने क्या किया है, आज हमने किया है व्हाट इज Game Theory, इसका मीनिंग क्या होता है, what is strategy and different type of two type of strategies, and last में हमने क्या किया ये सैडल पॉइंट। सो आज का जो हमारा ये टॉपिक है यहीं पर ही कंप्लीट होता है। Thank you friends and please don't forget to subscribe our channel. Thank you friends.